कतर देश की मुस्लिम आबादी कितनी है? दोस्तों, क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे अमीर देश ना ही अमेरिका है ना ही कोई सऊदी अरब। दुनिया का सबसे अमीर देश कतार है। यहाँ अमेरिका, दुबई और सऊदी अरब से भी ज़्यादा अमीर लोग रहते हैं, क्योंकि इस देश के हर तीसरे आदमी की इनकम लगभग भारतीय रुपए के हिसाब से चौरानवे लाख रुपए है। एशिया मध्य पूर्व में स्थित कतार देश भी कभी पहले अरब देश के सबसे गरीब देशों में हुआ करता था, लेकिन 1950 के दशक में जब कतार की धरती पर तेल और गैस के भंडार पाए गए, इस वजह से कतार देश की पूरी तरह से किस्मत बदल गई। इसीलिए आज वो दुनिया के सबसे अमीर देशों में से एक है। कतार देश का लगभग क्षेत्रफल ग्यारह हज़ार पाँच सौ इकहत्तर इतना है। कतार की राजभाषा अरबी है, जिसकी मुद्रा रियाल है। कतार के पास रूस और ईरान के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सिद्धि प्राकृतिक गैस भंडार है। कतार में ज़्यादातर लोग काम करते हैं, इसीलिए यहाँ की बेरोजगारी दर एक प्रतिशत से भी कम है। कतार देश में 6 से 16 साल के बच्चों के लिए शिक्षा मुफ्त है, लेकिन अनिवार्य नहीं है। कतार में शुक्रवार और शनिवार को वीकेंड होता है। कतार पहला अरब देश है जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 की मेज़बानी कर रहा था। कतार में रेगिस्तान होने की वजह से यहाँ पर कोई खेती की नहीं जाती, जिसके कारण खाने पीने की सभी चीज़ें बाहर देश से आती है और महंगी होती है। कतार मुस्लिम देश होने के बावजूद यहाँ पर सभी धर्म के लोग रहते हैं, इसीलिए अगर किसी भी धर्म की निंदा की जाने पर सात साल की सज़ा देने की सुनवाई की जाती है। करीब ज़ीरो दशमलव पचास डॉलर प्रति लीटर की दर से कतार में दुनिया की सबसे सस्ती गैस है। कतार में लगभग 25 प्रतिशत भारतीय लोग रहते हैं। कतार के मूल निवासी 15 प्रतिशत से भी कम है। कतार देश में ज़्यादा बाहर देश के लोग रहते हैं। इनमें भारतीय, पाकिस्तानी, बांग्लादेश, श्रीलंकन, नेपाली लोगों की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है। दोस्तों, ये तो थी कतार के कुछ रोचक बातों की जानकारी। अब आइए जानते हैं कतार की 2023 की मुस्लिम आबादी के बारे में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी इस वीडियो को लाइक कर कर सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्रसिद्ध वेबसाइट वर्ल्डोमीटर के अनुसार कतार की वर्तमान समय की जनसंख्या तीस लाख तेरह हजार चार सौ तैंतीस इतनी है। कतार की आबादी दुनिया की कुल आबादी का ज़ीरो दशमलव ज़ीरो चार प्रतिशत के बराबर है। आबादी के हिसाब से कतार दुनिया का एक सौ उनचालीसवां देश है। कतार की छियानवे दशमलव दो प्रतिशत जनसंख्या शहरी क्षेत्रों में रहती है। कतार की औसत उम्र बत्तीस साल है। अगर हम बात करें कतार की 2023 की मुस्लिम आबादी की, तो कतार की मुस्लिम आबादी बाईस लाख तीस हज़ार इतनी है, जो कतार के जनसंख्या का अड़सठ प्रतिशत आता है। आपको बता दें कि कतार एक इस्लामिक कंट्री है। कतार की ईसाई धर्म की आबादी तेरह दशमलव आठ प्रतिशत आती है, जो कतार का दूसरा सबसे बड़ा धर्म माना जाता है। कतार में नंबर तीन पर हिंदू धर्म की आबादी आती है, जिसकी कुल आबादी तेरह दशमलव सात प्रतिशत इतनी है। वहीं बौद्ध धर्म की जनसंख्या कतार में तीन दशमलव एक प्रतिशत आती है।
तो दोस्तों, ये थी कतार की 2023 की मुस्लिम आबादी की इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, कतार देश के अलावा आपको किसी अन्य देश की जनसंख्या के बारे में जानना हो तो हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और हाँ दोस्तों, हमारी ये इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर कर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।